अस्सलाम वालेकुम viewers, क्या हाल है आपके? और welcome in meno vlog। आज हम बहुत ही मज़ेदार shinwari chicken karahi बना रहे हैं। इसको आप mutton में भी ईद पे बना सकते हैं। इसके लिए मैंने टमाटर लिए थे पाँच से छः और काली मिर्च, नमक और दड़ा मिर्च लिए क्रश जिसे, और हरी मिर्चें और अदरक लहसुन पेस्ट और तकरीबन डेढ़ किलो मैंने चिकन लिया है और थोड़े से बड़े बड़े मैंने इसके पीसीज रखे हैं। सबसे पहले हम karahi में तकरीबन पौना कप तेल डालेंगे। आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं ऑयल को। अब तेल थोड़ा सा हमारा गर्म हो जाए तो फिर हम इसमें शामिल कर देंगे अदरक लहसुन पेस्ट और इसको हम फ्राई कर लेंगे एक मिनट तक, ताकि इसका जो कच्चेपन की वो स्मेल होती है वो ख़त्म हो जाए। अब इसमें मैंने चिकन शामिल कर दिया है और चिकन को भी इसमें अच्छी तरह से फ्राई करना है। और ये देखें चिकन ने पानी भी छोड़ना शुरू कर दिया है अपना। और इसको जब फ्राई करना है उस उतनी देर फ्राई करना है कि इसका जो कलर है वो चेंज हो जाए। तो इसको अच्छी तरह से हमने छः सात मिनट तक हमने इसको फ्राई करना है अच्छी तरह से। और आप इसको mutton में भी ईद पे ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़बरदस्त बनेगी। सेम यही रेसिपी आप mutton में फॉलो कीजिएगा, बस उसमें cooking टाइम थोड़ा सा हल्की आंच पे आप उसको पकाइएगा, वो बिल्कुल ज़बरदस्त कुक हो जाएगा। या इसको आप प्रेशर कुकर में भी कुक कर सकते हैं जल्दी। और अब मैं इसमें तमाम स्पाइस ऐड कर रही हूँ, नमक, मिर्च, और इसमें सिर्फ ये तीन स्पाइस जाएंगे, इसके अलावा और कोई स्पाइस इसमें शामिल नहीं होगा। और अब इसको मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें मैं टमाटोज़ शामिल कर रही हूँ। मैंने इसमें दो टमाटोज़ बाद में और भी शामिल किए थे कि मुझे लग रहा था मेरी क्वान्टिटी के हिसाब से टमाटोज़ कम है, तो ये मैंने जो है फोर बिग टमाटोज़ काटे थे, लेकिन बाद में मैंने टू टमाटोज़ और शामिल किए थे और इनकी स्किन रिमूव करनी है। अब इसको कवर करके थोड़ी देर कुक किया है और अब ये इसके मैं इसको जितना आप अच्छी तरह इसको क्रश कर सकते हैं, मैश कर सकते हैं, आपने टमाटोज़ को करना है। मैंने बाद में इसको वीडियो के अलावा निकाल के और स्मॉल चम्मच से मैंने इसको निकाल निकाल के भी अच्छी तरह से मैश किया था तमाम जो टमाटोज़ हैं। और इसमें से मैंने जो टमाटर ने और वो जो चिकन ने स्टॉक छोड़ी है मैंने वो थोड़ी निकाल ली थी, मैंने चिकन थोड़ा भून लिया। और अब इसमें मैं हरी मिर्चें शामिल कर रही हूँ, दरमियान में कट लगा के आप इसको शामिल कर लीजिएगा। इसमें हरी मिर्चें लंबाई में काट के शामिल की जाती हैं हमेशा।
जितना आपको मज़ा तीखा पसंद है आप उतनी हरी मिर्चें शामिल कर लें। मैंने इसमें चार शामिल की थी और इसको अच्छी तरह से मैं इसकी बुनाई कर रही हूँ। और इस इस स्टेज पे जो है ना, अगर आपको ज़रूरत पड़ रही है चिकन स्टॉक जो हमने थोड़ी सी निकाली थी उसको साथ साथ आप शामिल करते जाएँ और उसकी बुनाई करते जाएँ। और एहतियात से बुनाई करनी है कि वो बोटियाँ इसकी टूटे ना, और बहुत ज़्यादा इसमें चम्मच भी नहीं आपको चलाना चलाना। और मटर में तो इतना इशू नहीं होगा, लेकिन चिकन में थोड़ा सा ख्याल रखना पड़ेगा इस चीज़ का भी। ये देखें ज़बरदस्त ये हमारी चिकन shinwari karahi रेडी हो चुकी है और ये बहुत ही मज़ेदार रेडी हुई थी और मेरी फैमिली ने बहुत पसंद की थी। आप भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही कम मसालों के साथ बहुत ही लजीज बनती है। और इस ईद पे इसको आप मिस ना कीजिएगा। इसको mutton में, beaf में, जिसको आप जिस पे चाहें आप इसको बनाएं। और काइंडली मेरी रेसिपी को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल meno vlog को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि मेरी हौसला अफजाई हो सके। Thank you so much viewers. अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह।